जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, कुछ ज़रूरतें ज़िंदगी में ऐसी होती हैं कि जिनके लिए व्यक्ति जीवन भर भागता है, जीवन भर दौड़ता है, लेकिन फिर भी उन ज़रूरतों को व्यक्ति पूरी नहीं कर पाता। और कुछ ज़रूरतें ऐसी होती हैं व्यक्ति के जीवन में कि जिनको पूरा करने के लिए व्यक्ति के पास समय ही नहीं होता है। कुछ ऐसी ज़रूरतें आ जाती हैं, पैसे टके की होती हैं, या कोई व्यक्ति घर का ऐसा बीमार हो गया, या कोई ऐसा प्रसंग, कोई ऐसी घटना कि जो व्यक्ति चाहता है नहीं घटे, कोई ऐसा कोर्ट केस हो जाता है कि जिसमें व्यक्ति गलत तरीके से चार्ज कर दिया जाता है, उसको फंसा दिया जाता है, तो ऐसी चीज़ों से छुटकारा पाना चाहता है। कोई ऐसी चीज़ हो जाती है कि बच्चे बड़े हो गए, उनकी शादी ब्याह नहीं हो रही है, तो कई ऐसी चीज़ें होती हैं कि व्यक्ति को ऐसा होता है कि इन बिटवीन इतने समय के भीतर भीतर ये काम हो जाना चाहिए। और इसके लिए उसके पास जब वो आसपास के लोगों के पास जाता है और उसको कहीं से कोई मदद नहीं मिलती है, तो ऐसे में उसको परमपिता परमेश्वर का सहारा लेना चाहिए और कुछ ऐसा देवी उपाय करना चाहिए कि जिससे व्यक्ति के ऐसे काम बन जाएं। क्योंकि जब किसी भी व्यक्ति के ऐसे काम नहीं बनते हैं, रुक जाते हैं, तो उसमें किसी न किसी तरह की रोक लगा दी जाती है या कुछ ऐसा होता है कि जिससे आपको दुख मिले, तकलीफ़ हो, इस तरह का आपने पूर्व में कोई कर्म किया होता है जिसके ज़रिए ये काम रुक जाते हैं। या किसी व्यक्ति को किसी गलत मुकदमे में फंसा दिया जाता है, या किसी का कोई मिलकत छीन लेता है, या ऐसी कोई भी चीज़ बन जाती है, तो यह भी इसीलिए होता है क्योंकि आप दुखी हों और आप सही रास्ते पर आए, कुदरत यह चाहती है। तो इसके लिए व्यक्ति को कोई ना कोई देवीय उपाय करना चाहिए। और ऐसा ही एक उपाय आज मैं बताने जा रहा हूँ कि यदि आप बहुत बुरी तरीके से किसी भवंडर में फंस गए हैं, निकल नहीं पा रहे हैं, कोई ऐसा काम है जो आपका बन नहीं पा रहा है, या कोई ऐसी इच्छा है आपकी कि जिसके लिए आपने पूरी उम्र लगा दी, बहुत मेहनत कर दी, लेकिन वो काम आपका नहीं बना, तो आप ये उपाय कीजिएगा। इस उपाय को करने से आपके काम बन जाएंगे, आपकी इच्छा पूरी हो जाएगी। ठीक है, तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे हमारे द्वारा बताए गए उपाय आप तक आसानी से और तेज़ी से पहुंचेंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, बताता हूँ वो उपाय कि जिससे यदि आपके मन में, आपके भीतर कोई ऐसी इच्छा पड़ी हुई है कि जो बरसों से पड़ी हुई है और पूरी नहीं हो पा रही है, या कोई ऐसी बेसिक नीड है, ऐसी ज़रूरत है, जैसे कि कई व्यक्ति खुद का मकान लेने के लिए पूरी ज़िंदगी मेहनत कर देते हैं लेकिन नहीं कर पाते हैं, तो कोई ऐसी चीज़ है कि जिसके लिए आप पूरी ज़िंदगी से मेहनत कर रहे हैं, लंबे समय से मेहनत कर रहे हैं, लेकिन आपकी वो ज़रूरत पूरी नहीं हो पा रही है। या आपकी कोई इच्छा है कि जैसे आपका बच्चा पढ़ लिख करके कुछ बने, कोई एग्ज़ाम आ रही है, आपको ऐसा है कि उसमें वो क्लियर कर जाए, पास कर जाए, या आप खुद कुछ किसी ऐसी एग्ज़ाम में, ऐसे इंटरव्यू में जाने वाले हैं जो आपका सपना है, आपको लगता है कि इसमें डाउट है, तो आपको ये उपाय करना चाहिए। इस उपाय को करके आप जाएंगे तो निश्चित तौर पर आपका वो स्वप्न सच होगा, आपकी वो इच्छा भली भांति पूरी हो जाएगी। तो आपको करना क्या है, आप जब रात्रि को सोने के लिए जाते हैं उस समय आपको ये उपाय करना है। सबसे पहले बता दूं, जब भी आप ये उपाय करते हैं उतने दिनों के लिए आपको पूर्व की तरफ अपना सिर रखना है और पश्चिम दिशा में अपना पैर रखना है। जब भी आप इस उपाय को करें तो एक चीज़ का ध्यान रखें कि आपका जो सिर है वो पूर्व दिशा की तरफ होना चाहिए और आपके पैर पश्चिम दिशा की तरफ होने चाहिए। अब आपको करना क्या है, आप एक पीपल का पत्ता ले लें, पीपल का पान ले लें, इसमें सिंदूर से आपकी जो कोई इच्छा है वो आप लिख दें और अपने सिर से थोड़ी दूर उसको आप रख दें, किसी पात्र में ढांक करके आप उसको रख दें। और आपको सोते समय आपकी जो इच्छा है वही इच्छा आपको परमपिता परमेश्वर से कहनी भी है। आपकी जो कोई इच्छा है वो इच्छा आपको बोलनी है और उसके बाद आपको सात दफ़े बोलना है ओम तत् सत। सात दफ़े आपको यह बोलना है। आपकी इच्छा बोलने के बाद आप बोलेंगे ओम तत् सत। पहले आपको पीपल के पान में इच्छा लिख देनी है, लेट जाना है, मनोमन उसका ध्यान धरना है संपूर्ण भाव के साथ में कि आपके भाव उस परमात्मा तक पहुँचे, इस तरह से आपको ये इच्छा आपकी बोलनी है और ओम तत्सत ये आपको सात दफ़े बोलना है। अगले दिन सवेरे जब आप उठते हैं, नहाने धोने के बाद, स्वच्छ होने के बाद उस पीपल के पान को आप किसी भी मंदिर में जा कर के रख दें। सात दिनों तक इस क्रिया को करें, चाहे कितनी ही बड़ी आपकी इच्छा क्यों नहीं होगी, चाहे बहुत बड़ी आपकी ज़रूरत क्यों नहीं होगी, लेकिन इस सात दिनों के भीतर भीतर आपको दिखने लग जाएगा कि आपकी वो इच्छा बहुत जल्द पूरी हो जाएगी या आपकी वो जो ज़रूरत थी वो बहुत जल्द पूरी हो जाएगी। उसके पूरे होने का जो समय है वो काफ़ी समीप आ गया है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।